क्यों जागा अखिलेश यादव का दलित प्रेम?
माननीय काशीराम जी ने जो संघर्ष किया, जो रास्ता दिखाया और नेताजी ने जो साथ लिया था उस समय पर, उसी का परिणाम है कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में बदलाव आ गया।
क्या है अखिलेश का M Y D formula? Kanshiram की विरासत पर mayawati वर्सेस अखिलेश।
हम लोगों ने भी कोशिश की कि बदलाव आ जाए पूरा, हम लोग कामयाब नहीं हुए।
क्योंकि बी एस पी ही इन वर्गों के हितों के मामले में केवल एकमात्र ऐसा मंच व प्लेटफार्म है, इन वर्गों के हितों में पूरी ईमानदारी व निष्ठा से लगा हुआ है।
क्या दलित लगाएंगे अखिलेश यादव का बेड़ा पार? ये तस्वीरें महज किसी पॉलिटिकल इवेंट भर की नहीं हैं, बल्कि इन तस्वीरों के गहरे मायने हैं। तीन अप्रैल को रायबरेली के दीनशाह गोरा ब्लॉक में कांशीराम महाविद्यालय में akhilesh yadav ने बसपा के संस्थापक मान्यवर कांशीराम साहिब की मूर्ति का अनावरण किया था। मान्यवर कांशीराम की मूर्ति का अनावरण कर akhilesh yadav ने मान्यवर कांशीराम की विरासत पर ही दावा ठोक दिया कि उनके आदर्शों पर चलने वाली सिर्फ बसपा ही एकमात्र पार्टी नहीं है, बल्कि समाजवादी पार्टी भी मान्यवर के विचारों पर ही चलती है।
कि जिन्होंने माननीय काशीराम जी की प्रतिमा को लगा करके उन्होंने नई पीढ़ी को सोचने के लिए मजबूर किया और कम से कम ये प्रतिमा जो लगी है उससे बहुत बहुजन समाज के लोग प्रेरणा लेते रहेंगे। माननीय काशीराम जी ने जो संघर्ष किया, जो रास्ता दिखाया और नेताजी ने जो साथ लिया था उस समय पर, उसी का परिणाम है कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में बदलाव आ गया। हम लोगों ने भी कोशिश की कि बदलाव आ जाए पूरा, हम लोग कामयाब नहीं हुए, लेकिन मुझे पूरा भरोसा है कि जिस तरीके से जनता इस समय जागरूक हुई है और जिस तरीके से जनता बदलाव की तरफ चल रही है, आने वाले चौबीस में और सत्ताईस में न केवल उत्तर प्रदेश और देश में बदलाव होकर के रहेगा। इसी उम्मीद के साथ, इसी भरोसे के साथ।
akhilesh yadav का ये दांव यूपी की सत्ता में वापसी को लेकर है। मान्यवर कांशीराम की शरण में जाने के बाद akhilesh yadav अब बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की शरण में भी जा रहे हैं। चौदह अप्रैल यानी डॉक्टर अंबेडकर की जयंती पर akhilesh yadav बाबा साहब के जन्म स्थान एम पी के महू पहुंच रहे हैं। बाबा साहब के जरिए अखिलेश दलित मतदाताओं को जोड़ने की कोशिश में हैं। akhilesh yadav की नजर उन दलित मतदाताओं पर है जो बसपा अध्यक्ष mayawati से छिटक गए हैं। दो हज़ार बाईस के यूपी विधानसभा चुनाव में mayawati के वोट बैंक में करीब दस फीसदी की कमी आई थी। ये वोट शेयर अन्य पार्टियों में बंट गया था, लेकिन अब सपा चाहती है कि mayawati से छिटकने वाला हर वोट सिर्फ उसे ही मिले, ताकि वो अखिलेश की साइकिल को यूपी की राजनीतिक गलियारों में फर्राटा भरवा सके। अखिलेश को लगता है कि MYD यानी मुस्लिम, यादव और दलित वोटर उन्हें दोबारा यूपी का मुख्यमंत्री बना सकते हैं। यही वजह है कि अब akhilesh yadav सिर्फ मुस्लिम और यादव मतदाताओं के ही भरोसे नहीं बैठना चाहते, बल्कि वो दलित मतदाताओं को साध कर यूपी की गद्दी पर बैठना चाहते हैं। अगले साल यानी दो हज़ार चौबीस में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं और यूपी में लोकसभा की अस्सी सीटें हैं। ऐसे में दिल्ली का रास्ता यूपी से ही होकर जाएगा। इसलिए akhilesh yadav एक पंथ दो काज वाली रणनीति पर काम कर रहे हैं। मान्यवर कांशीराम साहब की मूर्ति बनवाकर अखिलेश पहले ही पुरानी कड़वाहट को भुलाने का संदेश दे चुके हैं और अब चौदह अप्रैल को वो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की जन्मस्थली महू जाकर बाबा साहब के सामने सिर झुकाएंगे। बड़ी बात यह भी है कि इस दौरान akhilesh yadav के साथ यूपी की राजनीति के दो और प्रमुख चेहरे भी नजर आएंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आर एल डी प्रमुख jayant chaudhary और आजाद समाज पार्टी के मुखिया चंद्रशेखर आजाद भी महू में akhilesh yadav के साथ मंच पर साथ नजर आएंगे। यूपी की राजनीति में इसे बड़ी खबर माना जा रहा है। यूपी की सियासत में समाजवादी पार्टी मिशन दो हज़ार चौबीस के लिए खास रणनीति पर काम कर रही है। मिशन कांशीराम को धार देने और आगे बढ़ाने का काम भी कांशीराम की ही सियासी प्रयोगशाला से निकले नेता करेंगे। ये नेता सूबे के दलित और अति पिछड़े वर्ग के बीच जाकर कांशीराम साहब के संदेश देंगे। अखिलेश ने इस मिशन का जिम्मा स्वामी प्रसाद मौर्य, इंद्रजीत सरोज, रामअचल राजभर, लालजी वर्मा, आर एस कुशवाहा, त्रिभुवन दत्त जैसे बसपा से सपा में आए नेताओं को ही दिया है। इसी रणनीति के तहत एम पी में चौदह अप्रैल को बाबा साहब की जयंती के मौके पर akhilesh yadav, jayant chaudhary और चंद्रशेखर आजाद एक मंच पर नजर आएंगे और चुनावी भाषण भी देंगे। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि क्या दलित बहन जी का साथ छोड़कर akhilesh yadav का साथ देंगे? क्योंकि यूपी में जब akhilesh yadav की सरकार थी तब बतौर सी एम akhilesh yadav ने कई दलित विरोधी काम किए थे। अखिलेश ने बहन जी के शासन में प्रमोशन पाने वाले दलित अधिकारियों और कर्मचारियों का डीमोशन कर दिया था। अखिलेश ने दलितों को मिली सरकारी और पट्टे की जमीन भी काफी दलितों से वापस ले ली थी। akhilesh yadav ने ही बहुजन महापुरुषों के नाम पर रखे गए जिलों का नाम भी बदल डाला था।
akhilesh yadav के राज में दलितों पर उत्पीड़न भी तेजी से बढ़ा था। ऐसे में दलितों के दिल में भरोसा कायम करना akhilesh yadav के लिए मुश्किल साबित होगा। अतीत की गलतियों को सुधार कर अगर akhilesh yadav दलितों के दिल में भरोसा कायम कर पाते हैं तो ये उनकी राजनीतिक पारी के लिए काफी मददगार साबित होगा, क्योंकि पहले से ही उन्हें दलितों का एक बड़ा हिस्सा वोट कर चुका है। दो हज़ार बाईस के यूपी विधानसभा चुनाव में बसपा से छिटकने वाला करीब दस फीसदी वोट सारा का सारा बीजेपी को नहीं चला गया था, बल्कि इस वोट का ज्यादातर हिस्सा सपा के ही खाते में गया था। सपा के वोट शेयर में दस दशमलव दो चार फीसदी का इजाफा हुआ था। इसलिए समाजवादी पार्टी का न सिर्फ वोट प्रतिशत बढ़ा था बल्कि सीटें भी ज्यादा जीती थी। इसलिए अगर अखिलेश ने वाकई दलितों को ये भरोसा दिला दिया कि वो उनके हितों की रक्षा करेंगे तो उन्हें यूपी में बढ़त मिल सकती है। हालांकि बहन कुमारी mayawati को कम आंकना akhilesh yadav पर भारी पड़ सकता है। जो मतदाता बहन जी से अलग हुए हैं, मुमकिन है कि वो दोबारा mayawati की तरफ लौट आएं। वैसे भी mayawati लगातार समाजवादी पार्टी पर हमलावर हैं।
गरीबों, मजदूरों, दलितों, आदिवासियों, पिछड़े वर्गों, मुस्लिम व अन्य धार्मिक अल्पसंख्यक समाज के लोगों के हितों का हर मामले में प्राथमिकता के आधार पर पूरा पूरा ध्यान रख सकते हैं, क्योंकि बीएसपी ही इन वर्गों के हितों के मामले में केवल एकमात्र ऐसा मंच व प्लेटफार्म है जो परम पूज्य बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की विचारधारा एवं मूवमेंट से जुड़कर इन वर्गों के हितों में पूरी ईमानदारी व निष्ठा से लगा हुआ है।
akhilesh yadav अब बार बार सामाजिक न्याय की दुहाई दे रहे हैं। कभी जातिवार जनगणना तो कभी शूद्रों के अपमान पर akhilesh yadav बीजेपी की हिंदुत्व पॉलिटिक्स का जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं। akhilesh yadav को शायद अब समझ आने लगा है कि सांप्रदायिक ध्रुवीकरण का जवाब सिर्फ और सिर्फ सामाजिक ध्रुवीकरण ही हो सकता है। लेकिन जिस तरह एक टूटी हुई रस्सी को दोबारा जोड़ने के लिए गांठ लगानी पड़ती है और वो गांठ अपनी जगह हमेशा बनी रहती है, उसी तरह अतीत के धोखे और जख्म भी अपनी जगह बने रहते हैं। अब देखना ये होगा कि क्या akhilesh yadav अपने अतीत को भुला दलितों को सुनहरे भविष्य का सपना दिखा पाते हैं या नहीं। इस बारे में आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर लिखें। अगर आपको हमारा काम पसंद है, आप चाहते हैं कि हम अंबेडकरवादी पत्रकारिता यूं ही करते रहें, तो आप हमारी आर्थिक मदद भी कर सकते हैं। आप इस क्यू आर कोड को स्कैन करके सीधे हम तक अपनी मदद पहुंचा सकते हैं। इस क्यू आर कोड के अलावा आप हमारे बैंक अकाउंट में भी अपनी आर्थिक मदद भेज सकते हैं। साथ ही आप UPI पर भी अपनी मदद को भेज सकते हैं। आप ट्वेल्व ए और एटी जी के तहत इस डोनेशन की रसीद लेकर इनकम टैक्स में छूट भी पा सकते हैं। आपसे अपील है कि हमारा हौसला जरूर बढ़ाएं, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bureau report, the news beak.